स्वादिष्ट शाकाहारी भोजन में आपका स्वाधत है आज हम काशी फल की सबजी बना ले हैं इसके लिए हमें लेना है काशी फल 800 ग्राम हरे मिर्च 2 कटी हुई दाना मेथी 1 तीजपून जीरा 1 तीजपून धनिया पौदर 1 टेबल स्पून कश्मीरी लाल मेच 1 तीजपून हल्दी पौदर 1 तीजपून नमक स्वाद की अनुसार साबूत लाल मेच 2 गुड 25 ग्राम नीम्बू 1 और तेल 2 तीजपून हमने ग्यास ओन की है और इसमें हम तेल डाल रहे हैं काशी फल को हमने धो लिया है और छोटे-छोटे पीस इसके काट लिये हैं तेल गरम हो गया है अब हम इसमें दाना मेथी डालते हैं पहले जीरा और ये ही ओप्शनल है हरे मेच डाल रहे हैं नाल मेच अब हम कटे हुए काशी फल को इसमें डाल रहे हैं काशी फल में अब हम इस मसाले डाल दें सबसे पहले भल्डी पाउड़क लाल मेच दनिया पाउड़क और नमक अब इसमें करीब दो टेबल स्पून हम पानी डालेंगे और इसे दखके पंदार में तब करेंगे इसे ढखकर कुक करना है और मीडियम से स्लो फ्लेम पर हमें इसे कुक करना है बीच में हम इसे एक दो बार चला कर देखेंगे सबजी करीब करीब तयार हो गई है अब हम इसमें ये गुड़ टाल रहे हैं इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे गुड़ इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो गया है अब हम गैस बंद करेंगे और निम्बू का रस में लाएंगे और इसे हम अच्छी तरह से इसमें मिक्स करेंगे निम्बू के रस को ये सबजी हमारी बन गई है और इसे हम इस कंटेनर में आप निकाल सकते हैं ये हमारी काशिफल की सबजी बनकर तेयार है आप हमारे इस वीडियो को सब्सक्राइब करें और शेयर करें प्हित्वो